वह गुरु जी का खलिशा, वह गुरु जी की फते, स्कार जोग गुरू रूप साथ संक जी ओ जे मैं के आप जीनों पता ही है के गुर्दबारा स्री गुरु रबदाह जी, जमालपरवाना चंडिगार रोडविखे सत गुरु रवदाहर जी महराजी दे जो चाली शाब्द स्री गुरु गुरान साहिव जी दे विचाशोब तहन उन्ना दी लड़ी बार जो विचार चर्चा है वो चल रही है सो जो अजदा शाब्द है पहला अपा उसदा पाठ करांगे ते उस्तों बादों दी विचार करांगे सतनाम स्री वाहिगुरु बेगंपुरा शहर को नाओ दूख अदो हो नहीं तैठाओ ना तस्वीज खिराज नामाल खौफ ना खता ना तरस जवाल अब मोहे खूब वतन गय पाई उम्हा खैर सदा मेरे पाई रहाओ काएम दाएम सदा पात शाही दोमना सेम एक सो आही आबादान सदा मशुहूर उम्हा गनी बसे मामूर त्यों त्यों सैल करे जी उपावे मर हम महल न को अटकावे कहर विदास खलास चमारा जो हम शहरी सूमीत हमारा वहगरु जी का खलसा वहगरु जी की फते सतकार जवर गुरु रूब सासंगे जी उ आप जी ने सत्गुरु रुदाह जी दे महरा जी दे बेगमपुरा शहर को नाओ जो शब्द है उदा पाठ सर्वन कीता है आओ अपन सारे राण मिलके होने इस दे विचार करिए बेगमपुरा शहर को नाओ दूख अंदो हो नहीं तैठाओ सत्गुरु रुदाह जी महराजी साड़े समने एक ऐसा माडल एक ऐसा संकल्प रख रहे हैं क्योंकि जो तर्म होना है तर्म दा असली मकसद है संसार दे लोकानू बद तो बद सूखी करना सूखी जीवन जो है उने दा पतीत होवे तर्म दा मकसद जो जूर है उई ही होना है सो एदे विच सर ये गल्ला आजाए जान दियाने जिस तरह के सड़े बिचार है जे होने चाहिए देने जी देना असी खुद सुखी रहे ते सड़े कार्ल दूसरे लोग भी सुखी रहे दूसरा जो पक है जिसनों असी राज पाग कहने है क्योंकि जेकर जिस जगह ते असी रह रहे हैं जेकर उते राज सी सश्टम सही नी है ता भी दुनिया सुखी नी रह सकूगी पामे के उते तार्मक सश्टम बहुत बदिया है पर जेकर उते उस देश दे विच रहेंदे होए उस वतन दे विच रहेंदे होए लोग कानू बदिया राजनीतक सिस्टम ने मिल रहा है ताँ भी लोग दुखी रहनगे सो लोग आतम तो उते सुखी रहन ते हर तरह दे नाल सुखी रहन राजनीतक तोर ते उननानू सुख प्राप्त होबे उदे लई एक माडल एक नक्षा सत्कुरू रवदाहजी महराजी ने शब्दे विच साड़े सामने रखेया है पहला आओ अपा उनना दे शब्दी बिचार शुरू करिए बेगंपुरा शेहर को नाओ दूख अंदो हो नहीं तैठाओ ओ जो वबास्ता है ओ जो शहर है ओदा जो नाओ रखेया है सत्कुरू रवदाहजी महराजी ने उननू बेगंपुरा कहा है जित्ते किसे नो कोई गंब ना होवे उस जगह दा नाओ सत्कुरू रवदाहजी महराजी ने बेगंपुरा कहा है बेगम पुरा शहर को नाओ दूख अंदो हो नहीं तैठाओ ओथे किसे नूँ दुख नहीं है ओ जिड़ा माडल सद्गुरु वदाहजी महराजी ने सानु दिता है जो नियम सानु दिते ने जिंदगी वेचे अपनाऊन दे लई ते संसार्दे विचे नहीं दे आ होया सारे संसार्दे लोकां लई एक माडल जो दिता है ओ अगर अपना लिया जावे ता ओ जो ववास्ता बनूगी ओ थे किसे नूँ कोई दुख ने होगा दूख अदो हो कोई तकलीफ ने होगी नहीं ते ठाओ ना तस्वीस खराजना माल खवफ न खता न तरस जवाल ना तस्वीस खराजना माल उथे किसे नूँ चोड़ा नहीं लगोगा किसे मान दे विच किसे भी किसम दा चोड़ा नहीं पैदा होगा ते ओ जो देश है ओ जो शहर है उठ्धे किसे नू किसे किसम दा टेक्स नी देना पैंदा है ना तस्वीस, खिराज ना माल, खौफ ना खता ना तरस जवाल उठ्धे किसे नू कोई गल्टी नी करदा क्योंके सारे एक असूल लाँ ते चल रहे हुंदे हैं जो तर्म बल्लों प्रमातमा बल्लों नर्दार्द कीते हुए हुदेहन तो इस करके उथे छेती कीते कोई गल्ती करदा ही नहीं तो इस करके उथे कोई किसे नूँ गल्ती दा डरपाऊ नहीं रहे दा के में तो किते गल्ती ना हो जवे खौफ ना खता ना तर्स जवाल, ते उत्थे कोई किसे दे उत्ते रोब नहीं पौनदा है, कोई किसे जलील नहीं करदा है, खौफ ना खता ना तर्स जवाल, अब मोहे खूब वतन गह पाई उंहां खैर सदा मेरे पाई यह जो पंक्ती है यह रहो दी पंक्ती है असल विच सारे शब्दा जो मूल केंद्री बिचारत आ रहा है वो इस पंक्ती दे विच है अब मोहे खूब वतन गह पाई जित्धे पहला शहर दी गल कीती गई है इत्धे देश दी गल कीती गई है वतन गह पाई हुँद मैं उस देश दी वतन नू चंगी तरा पर्ख लेया है देख लेया है अब मोहे खूब बतन गह पाई जो पाइस दी जो नियम ने जो असूल ने सारे आँडा मिलगे रहना ऐक तुझे नू प्यार करना कोई जात पात ना हो वे सारे लोक बइबर होना तो नू मैं नू जो ऐसारा कोष्य सिस्टम होना चाहिए यग अजले देश यग एसा बतन होना चाहिए है और नू मैं पूरी तरह पता लग गया है अब मोह खूब बतन गए पाई उन्हां खैर सदा मेरे पाई तो ओ जो अकाल पर वहगरू प्रमात्मा दा जो देश होवेगा जो बतन होवेगा जिते सच देस हो बतन होड़ाद की ओधे हमेशा ही वो सुखी रनगे लोग हो उन्हां खैर सदा मेरे है मतल सुख साथ है इसे इतना सत्कुरूर उदाजी महराज शब्दे बेचे कहने ने उत्थे हमेशा ही दुनिया जो लोक ने सुखी रहे देने खैर साल रहे देने उंहां खैर सदा मेरे पाई रहाओ कायम दैम सदा पातशाही दो मना सेम एक सो आही ओ जड़ी पुथी जड़ा राजपाग है जड़ी यो पातशाही है ओ हमेशा कायम रहे दी है क्योंकि उन्हों कोई ओस पातशाही नूँ ओस राज़सी सिस्टम नूँ कोई चैल्ज नहीं कर सकता है क्योंकि उस सचते दार्त ह होंदा है उत्थे रभी असूर वर्तदे ने काइम दैम सदा पातसाही ओ पातसाही हमेशा ही काइम रह दी है ओदे विचे कोई तबदीली नहीं होंदी कोई बदला नहीं होंदा है क्योंकि जमें अपन देख दियां भी अपने थे पांच साल मगरों बोटां पैंदियां ने यह देखन दे लई के होन दसो भी जो सरकार होन तक चाल रही सी लोका तो पुछया जंदा थोड़े वारे होन की बिचार ने क्योंकि इत्थे जो सिस्टम चाल रहे है साड़े इस देश दे विच उत्थे यह बार-बार परखना पैंदा है देखना पैंदा है लोकान परमेशर दा राज है उदे जो नियम हन जो सचतेदार्त हन ओ जड़ी पात्षाही है ओ हमेशा ही कैम रहें दी है कैम दैम सदा पात्षाही दोमना सेम एक सो आही क्योंकि उत्ते जो वसन बाले लोक हन उत्ते सारे एक बराबर हन जो मैं अपब कहने है दोम सेम बदिया किसम पूछे दोमना सेम केडिया एब बदिया दो नमबर दिया तो लेकन उत्ते जो लोक हन जो उत्ते राज़ी सिस्टम है दोमना सेम एक सो आही सारे लोक बराबर हन कोई बहुत ज़ादा अमीर नहीं है कोई बहुत ज़ादा गरीब नहीं है तो जो बहुत ज़ादा अमीर ने जमै मैं साड़े थे हैं कि पैसे आने लोग ग्रीव लोग के शोशन कारे देने पैसे दे जोर दे हुत्व खुध two क्योंकि उन्हादी हार जगा चल दिया कचैरी घानिया दे और पैसे कारण उन्हादा दबदबा चल दा है पर ओ जो देश है जिस दा माडल सतकुरू उवदाह जी महराजी ने बेगम पुरे दे रूप बिच शाड़े सामने रखेया है उत्ते कोई किसे दा सोशल नहीं कर सकता पैसे दे जो ओरते कोई तक्का नहीं कर सकता है क्यों क्युंकि सारे बराबर ने जो दूसरा है वो भी उदे बच गयी या सत्गुरिव दाजी माहराजी दा एक शब्द है आहाम अपाउनों पढ़ देयां के ऐसा चाहू राज मैं जहां मिले सब उनको आन छोट बड़े सब समबसें रवदास रहे परसान तो इसे करके सत्गुरु रुदाहजी महराज कहें देने के जथे लोग बराबर होनगे आर्थकद आर्थे हर खेतर देविचे बराबर होनग ता एक दूजे दा कोई शोशन नहीं कर सकता है तो इसे तरह इस शब्दे विच भी सत्गुरु रुदाहजी महराज कहें देने ओ जो साचते अदारत साचते तर्मते अदारत जो राजपाग हो है जिसनू बेगंपरा कहा गया है ओथे दोमना सेम एक सो आही सारी दुनिया हर खेतर दे विच बराबर है कोई उच्चा नहीं कोई जात नहीं कोई पात नहीं कोई होर किसे किसमता बितकरा नहीं है सारे बराबर हन आर्थक तारते राजपाग तारते समाजिक तारते बराबरता है दोमना सेम एक सो आही आबादान सदा मशहूर उहा गनी बसे मामूर पाथ्शाही है आबादान वो हमेशा आभाद रहंदी है योषनों कोई टैटेरी नी कर सकदा ओ जो पाथ्षाही है उनंहों कोई अजार नी सकदा है ओ हमेशा ही अभाद रहंदी है ते मशुहूर रहें दी है दुनिया देवेचा आबादान सदा मशुहूर उधी मशुहूरी हमेशा ही बनी रहें दी है क्योंकि उनों ओधा कोई अजाड़ा नहीं पा सकता उधे उत्ते बाहरी कोई हमला नहीं कर सकता है वो हमेशा अबाद रहन वाला देश है मुलक है वो हमेशा अबाद रहन वाला हमेशा बसन वाला बेगंपरा है आबादान सदा मशुहूर उधागनी बसे मामूर उष शहर देवेच उष बतन देवेच तनी लोक बास देने रज्य पुज्य होई लोक बास देने श्याने लोक बास दे हन जो समझदार लोक बास दे हन ओहां गनी बसे मामूर उत्थे जिन्नेवी लोग ने ओ सारे समझदार ने इमान दार ने सचते चद्रन वाले ने कोई किसे किसम दी उनना दे मांदे बेच हेरा भेरी दा पाब नहीं है ओ मीर हन ओहो रजे पुझे ने उनना कोई पैस हमेशा ही अबाद रैंदा है उनुख कोई तबाद नहीं कर सकता है तो इसे करके सद्रूपदाहती महराच कहें देने त्यों त्यों सैल करे जी उपावे महरम महलना को अटकावे उत्ये किसे किसमदी कोई रकावट नहीं है त्यों त्यों सैल करे जी उपावे जिमें किसे दा जी कर दा किसे पासे जान नूँ क्योंकि उत्ये रास्ते आदे विच नाके नहीं लग दे ये डर नी रहे दाभी किते मैं जे जा रहे हैं राज राज नाका न लगया हो वे इस करके सद्गुरुबदाश जी महराजी ने ओ ऐसा केंदे हनको ऐसा बतन है जिमें केसे दा जी करदा जिदनु जानु जी करदा ओ जा सकदा है तियो तियों सैल करे जी उपावे जिमें कोई चौँदा है किसे पासे जान दे लई उनु कोई रिकावट नहीं है तियों तियों सैल करे जी उपावे महरम महलना कोवट कावे उथे कोई किसे नु कोई रिकावट नहीं है जमें के अपने अपनु खत्रा रहेंदा भई रादे बिच भई नाकाना लगया होवे जे नाके ते रोक लेया ताँ उनना ने मेरे ते कोई ना कोई नुक्स कट देना है जिश्दे कारण वो मेनु जलील करनगे जहां कोई पैसे दी मांग करनगे उस वतन दे उते उस शेहर कोई खत्रा नहीं है। लोक बड़े ख़जल खवार हुंदेने बड़े दुखी हुंदेने ते हर बेड़े मांदे विच तुर्ण लगयां जान लगयां सड़क दे होते ए चुरा बनिया रहेंदा है कि केते कोई मेनू रोक ना लवे पर जिस राज पाग दी गल जिस वास्ता दी गल सत्कुरूर दाहजी महराज कर देने वो केंदेहन कितियों तु उसायल करे जिऊंपावे ओ एक ऐसा उथे सिस्टम है कि जिस किसे नूँ जिस पासे नूँ जान नूमान चंदा है ओ अपने खुले देल देनाल जा सकदा है मरह महल ना को अटकावे उथे कोई किसे नूँ कोई नहीं रो ञाहा है जिऊंपावे जोहम शेहरी सूमीत हमारा हुन सत्कुरु थाज जी महाराज केंदेने भी पाई मेरा साथ ही ता होआ कि जिडा आजए महें सिस्टम दिता है जिते सारे लोग बराबर होने चाही देने एका होना चाहिएदा है जेड़ा इस बचाता रानों मन्दा है जो हम शेहरी सुमीत हमारा ओही मेरा मित्र है देखो इते सत्गुरु रवदाहजी महाराजी ने जेड़ा ओ उच्छे असूला नों मन्दा वाला बंदा है उन्हों अपना कोई गुरु चेले दी गालनी रखी है उन्हों ये नहीं कहा कि मैं तेरा गुरु हुआ तू मेरा चेला मित्र कहा है क्योंकि ओस वास्ता देवेचे सत्गुरु रवदाहजी गल कर देने उत्थे कोई अहीं जी गल नहीं है कोई गुरु बढ़के बैठा है बाकी उदे चेले ने उदे सेवा बिच लगे हुए ने ना सत्गुरु रवदाहजी माहराज बराबर बठाओ देने उना लोकानू बराबर कहें देने के तू भई मेरे बराबर बैठा क्योंकि अपा दो में एक कोई हैं आपा दुनों पर आमा तू मेरा मीत हैं तू मेरा मित्र हैं जो हम शहरी सो मीत हमारा जिस ब्यक्ति दी जिस बंदे दी मान सकता आहो जही है जिड़ा माडल सत्गुरु रवदाहजी माहराजी ने बेगंपुरे दे रूप बेच चितरिया है जो उन्हों मानदा है सत्गुरु रवदाहजी कहें दे ने वो मेरा मित्र है वो केला नहीं कहा है मीत्र कहा बराबर बठाया थले नहीं बठाया है जिते वो आप बैठे ने उत्ते नाल बठाया है कि तुम भी पाई मेरे वर गई है तुम मेरा मीत हैं तुम मेरा प्राह हैं जो हम शहरी सोमीत हमारा कैर अबदास खलास चमारा जो हम शहरी सोमीत हमारा जो व्यक्ति ए जो माडल है ए जो साच्च ग्राण साहव दे वेच्छ दर्जहान जो अकाल पर खुवाहे गरु परमेशर तो एध बानी आई है संसार दे लोकां दे पले वास्ते जीडा को यह ननू मन दा है जीना दा जिस किसे दावीद होते विश्वास है उच मेरा मितर है उच मेरा मितर है उच मेरा पराह है ओ भी जिमें मैं इस शेहर दा बासियां इसे तरह ओ भी इस देश दा नागरक है जिते मैं रह रहे हैं हाँ जिसनों उन्हाने बेगंपुरा कहा है जिते उन्हाने उस जगह नों बतन भी कहा गया है अब मोहे खूब बतन गए पाई इस करके सित्र गुरू बदाह जी महराजी ने साधे समने दुनिया दे पले वास्ते संसार दे लोकां दे पलाही वास्ते के जे कर लोक संसार सुखी रहना चौऍँ divciesने तहां सानु इस तर्ती दे उते पहला उनने अपना ओ माडल जड़े अपनी सुर्त दे पच लेयां था आप ओ सा वास्ता दे पच टिके ते फिर ओ जड़ा ओही जड़ा माडल हा ओचाओंदे ने तर्ती दे भी होवे एहो जा राज पाग इस तर्टी दे उते होना चाहिदा है क्योंकि आम तर्टे जो असे बिचार कर दे यां शब्दान दी बहुत सारे लोग कहने देने के पाई ये ता उपर ली वास्ता दिया गल्ला ने सत्कुरूर उर्वदाह जी महराजी ने की तिया एमें यासी किसे जगाते चले गए किसे डेरे दे वेच ता ओथे ओशब्द लाके बैठा सी कोई ओथे दा जो सेवादार सी ता ओशब्द मैं आपने मुहों कैंड ला गया ओखेंदा अभी तुसी ये शब्द जान दे हूँ मैं कैंड आपने मुजमानी चीते रूद ले राज पाग चाहिए ने मैं यही घलल जी तहीने और इपर ले वास्त करना है चांडी डूटी सत्त गुरू रुदाह जी ने यह लाई है सिर्फ उपर ली वास्ता बिच ने टिकीया रहनिया चाहिए दिया परले वास्ता दा माडल है वास्ता दा जो नक्षा खिच्चा है सद्यवाथ जी ने बराजी अ सें cute looking गुरु रुदाहजी महराजी ने दित्ता है, असी हो इसतार्ती दे लागू करना है, उसनु लागू करन दे लही, सनु शंगर्ष करना पैना है, क्योंकि एथे जो बभास्ता बन चुकी है, उच नीच दी, ना भराबरी दी, एक दूजे दे तक्के शाही दी, जुलम करन दी रिश्वत खोरी दी, ओ केमे मिटूगी, उनु मटाउन दे लही, सनु ओ जो साच दे सूल सत्गुरु रुदाहजी महराजी ने सनु दसे ने, जो गुरु गरांसाहिव दे पेच दर जहान, उनना नु सनु अपनावना पाऊगा, ओ जिडे सूल ने साच दे, उत्थे सारे लोक बराबर ने, उते सिर्फ एक दी पात्साही चल दिया, ओ एक कोंकार जिसनु प्रमात्मा कहा गया है, ओ दी पात्साही चल दी है, ते ओ जिड़ा है, बाकी सारे असी ओदे तियां पुतरां, असी ओदी पर जहां, ते हमेशा ही जड़ा बाप है अपने तियां पुतरा तो इस करके जो system है बन चुक तो बन चुका, आर्मक system है, अस इदेख लिए, डेरे खुले ने जगा जगा थे होर मजारा ने, मंदर ने, सहु लिएक मूर्थियदे, मलत बने। ओदे वन दे होए टाया लागूशत भार ताइए, सदिय को इत्यों सेश्ट्रम बनिया होया पर आज तक वो भीगं पर क्यों नहीं बात सकेआ वो बतन जिस दी कलपना सतकुरुपदाहजी महराजी ने शब्दे बिच कीती है वो आज तक कैम क्यों नहीं हो सकेआ क्योंकि असल विच जेड़े तार्मानू असी मानदे यां जेड़े ता मानसक शोशन कर देने, तो इस करके वह सब वास्ता देवेचे नहीं दे होता, वह बेगम पुरा नहीं बस सकता है, ते सत्गुरु रवदाहजी महाराजी ने फिर सानू किस वह वास्ता दी गल किती है, वह किती है के हर सो हीरा छाड के करे आन की आस तेनर दोजक जाहेंगे सत पाखे रवदाहस, जिनना चरे इस तर्ती दे उत्ते लोकां दे आपने बनाय होई तरम, खड़े कीते होई, जो तरम हन ओ बने रहनगे, जो साथे सामने दखाई दिन दे ने, इस देश दे विच लोकां दा पला नहीं हो सगदा है, तो उते पला हो सगदा है, ता केवल ते केवल एका काल पर खबह गरू परमेशर दे, नाल जोड़के जो ओदे दार्तों ए रभी बानी आई है, जो साच दे नियम, साच दे असूल, गुरू गरान साहिव दे विच दर्जने, उनना दे उते चले के ही, इस संसार दे विच, इस दुनिया दे विच, इस तर्ती दे ब्रबर तादा राज कैम हो सकता है, जिस दी गल इस बेगम पुरे शब दे विच, सत्गुरु रवदाह जी महराजी ने कीती है, सो इस करके जिस जो माडल सत्गुरु रुदाह जी महराजी ने अपने सुर्ट देविच चितविया है जिस अवास्ता देविचों पहुंचे हन सोच बचार करके सच दी खोज करके उसनु तर्ती दे लागू करन दे लगी सनु की करना पैना है सनु ए सारा जो तारम का डंबर खड़ा है चाहे ओ डेरियां दे रूप विच है चाहे किसे होर रूप विच है कबरा मजारा होर तरह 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 दी जो मनौताने उनने दे रूप विच है इनु खतम करना होगा सनु केबल ते केबल एक को सा काल पर वहग रूप परमेशर दे ना जोड़ना होगा जिड़ा किते दूर नहीं है जिड़ा सद्धे को लई है क्योंकि पहले शावदे विचे ही कलीर करता है सथ गुरु जबदाहजी महराजी ने तो ही मोही मोही तो ही अंतर कैसा ओ कोई सथो दूर नहीं उनुप पाउन दे लई सारे गुरु गुरु ग्रांद सहवदें विचे कोई भी रहे ने इनना भी बचार कर इनना बिचो जो साच निकलना है इन्हों अपनी जिंदगी दे बिचे मड़ा अपना एया आसल बेचे जाप तो इस करके जो सिस्टम ता आर्मक सिस्टम में थे हुन ऐस टैम चल रहे ने ओना ते चल के ना अज तक कोई बराबर होया है बलके हो कि देड़ाल मखे दुनिया नूट रहे ने चाहे ओ राजनीतक ने चाहे तारमक क्ठेके दार ने ते ओना बोटां पऊंधेने उनना दे धेरां ते जानते ने देड़े लोक एक काल पुर्व भाहिग रूप प्रेमेशर नूँछड के दूनियां था माते जा जाके बोटा रहएक पाग आउना है तह जो हो कालपरख वह गखरुब पाँंयरी परमेश्र है, जो हमेशा सटे अंग संग है, हमेशा सटे नाल है, उधे नाल जोड़ना हूगा, उधे ना जोड़ना कोई अखी गादनी है, क्योंकि असे जो जिनना चीज़ना जिड़े होया है उने नु म कड मैं ता ते आ रहा है पहला उनना तो था आपने आपने मानरूपी जड़ा तू बनाया होया बेस्टर आई तो खाली कराओ उनना तो बठाई बैठ आए तो जदोवसी उननों कड़ दाएंगे ते ओ जो वास्ता बने गई ओ ही प्रमात्मा है ते क्योंके उद्य कोई फोट प्रमात्मा देनाल सत्गुरु रवदाहजी माराज जुड़ेने सनु भी उत्थे ही जुड़ना चाहिए है, जिथे साथे जो पैरोकार हन जुड़ेने उत्थे ही सनु जुड़ना चाहिए है, सनु ए तरह तरह ते जो जगा जगा ते जो पखांड दे जो तार्मा खड़े कीते हुए ने उननु छड़के एक कोसा काल पुर्ख वैगरु परमेशर दी सोच दे नाल जुड़ना चाहिए है, बचार तारा दे नाल जुड़ना चाहिए है, एसी एही बेंतियां करदा हुए मैं रजा लेना वैगरु जी का खालसा वैगरु जी की फते है